आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ मटर मशरूम शिमला मिर्च का सब्ज़ी। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है और बिना टमाटर को आज मैं बनाऊँगी। तो बिना टमाटर को भी आप ये सब्ज़ी बनाकर देखिए, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
Hello friends, easy to cook food में आप सभी का स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मैं रेसिपी को शुरू करती हूँ।
यहाँ पर मैंने लिया है 400 ग्राम मशरूम। मशरूम को मैंने अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद मैंने इसे लंबे भागों में काट लिया है और यहाँ पर गैस पर मैंने पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है और पानी हमारा गर्म हो गया है। तो इसमें मैं मशरूम को डाल देती हूँ और पाँच मिनट के लिए मैं ढक्कन से इसे ढक देती हूँ। तो इसमें अच्छे से उबाल आने लगा है, ये देखिए। तो मशरूम हमारा अच्छे से बॉयल हो गया है। तो मैं गैस को बंद कर देती हूँ और इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ। मशरूम को उबाल कर इसे दोबारा से ना धोए, इससे इसका टेस्ट है जो अच्छा नहीं आता है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने दो प्याज लिया है बड़े साइज़ में और ये मैंने थोड़ा सा काजू लिया है और यहाँ पर थोड़ा सा मैंने लहसुन लिया है। तो सभी को मैंने यहाँ मिक्सर जार में डाल दिया है। अब मैं इसे पीस लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसे पीस लिया है। तो बिल्कुल पेस्ट की तरह मैंने नहीं तैयार किया है, यहाँ पर मैंने थोड़ा दरदरा ही रखा है। कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल डाला है। तो यहाँ पर मैंने एक शिमला मिर्च को बारीक टुकड़ों में काट लिया था और उसे मैंने अच्छे से धो लिया है। अब मैं बारी बारी से इसमें डाल देती हूँ और इसे दो से तीन मिनट मिलाते हुए मैं भून लूँगी। तो यहाँ पर ये अच्छे से भुंजा गया है तो मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। और सेम मैंने कढ़ाई लिया, इसमें मैंने दो चम्मच तेल डाला है, थोड़ा सा मैंने इसमें जीरा डाला है। अब पिसा हुआ पेस्ट को मैंने इसमें डाल दिया है और इसे मिलाते हुए मैं भून लेती हूँ। इसे दो से तीन मिनट मिला लूँगी और लगातार इसी तरह मिलाते रहूँगी। अगर मैं छोड़ दूँगी तो नीचे से चिपकने लगेगा। तो ये देखिए प्याज का जो कलर है जो हल्का चेंज होने लगा है। अब मैं इसमें सूखा मसाला ऐड करूँगी। एक चम्मच मैंने इसमें डाला हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच मैं डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। तो तीखी वाली नहीं है फ्रेंड्स, मैंने सिर्फ कलर के लिए डाला डाला है। और ये मैंने डाला है एक चम्मच धनिया पाउडर। मसालों को मैं मिला लेती हूँ। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी, इससे मसाला भी नहीं जलेगा और अच्छे से ये भुंजा भी जाएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पानी डाल दिया है और मसालों को दो मिनट के लिए मैं भून लेती हूँ। मसाला यहाँ रेडी हो गया था तो मैंने इसमें फ्रोज़न मटर डाला है। अगर आपके पास फ्रेश मटर है तो वो भी आप डाल सकते हैं। मैंने मटर को उबाला नहीं था, ये कच्चा ही मटर है। तो इसमें मैंने शिमला मिर्च और मशरूम को डाल दिया है और सभी को मैं अच्छे से मिलाते हुए दो से तीन मिनट भून लेती हूँ।
अब मैं इसमें डालूँगी स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिला देती हूँ और इसमें मैं दो गिलास पानी डालूँगी। तो यहाँ पर मैंने मिला दिया है। अगर आपको ग्रेवी वाला सब्ज़ी नहीं पसंद है और आपको सूखा पसंद है तो इसमें आप थोड़ा सा पानी डालें और गैस को कम कर कर इसे पका ले। तो मैंने यहाँ पर ग्रेवी वाला सब्ज़ी बना रही हूँ। तो इसमें मैंने एक छोटा चम्मच गरम मसाला डाला है और इसे अच्छे से मैंने मिला दिया है। तो 10 मिनट के लिए मैं ढक्कन से ढक देती हूँ। तो यहाँ पर 10 मिनट हो गया है और मशरूम का सब्ज़ी है जो पककर रेडी हो गया है। ये देखिए, तो ये मैंने घर में ही मलाई निकाला है, उसी को मैंने डाला है। इसे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो अगर आपके पास मलाई हो तो ज़रूर डालिएगा, नहीं तो नारियल का इसमें दूध भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, तो इसे आप गरम गरम पराठा, रोटी, चावल किसी के साथ भी आप सर्व कीजिए। ये बिना टमाटर का सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो अगर आपने नहीं बनाया तो एक बार मेरे तरीके से इस तरह से मशरूम का सब्ज़ी बना कर देखिए, आपको भी ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।